ये है Realme GT Neo 3, Realme का नया smartphone. अब ये जो smartphone है ये ख़ास किस्म का है। इनफैक्ट इसका जो डिज़ाइन है ये एक तरह से जो रेसिंग स्ट्रिप है उसकी तरह दिया हुआ है। ना सिर्फ बॉक्स पैक पर, ये स्पेशल टाइप का बॉक्स पैक मुझे मिला हुआ है, लेकिन जो हैंडसेट है ये देखिए इसके ऊपर भी उसी प्रकार का रेसिंग पैटर्न दिया हुआ है। इससे आप समझ गए होंगे कि ये जो smartphone है काफ़ी पावरफुल है। वैसे ये दो ऑप्शंस में अवेलेबल है। आप 150 वॉट ऑप्शन के लिए जा सकते हैं, मतलब कि ये जो बॉक्स है इसमें 150 वॉट का चार्जर आपको मिलने वाला है, और दूसरा ऑप्शन है 80 वॉट। उस बॉक्स में आपको 80 वॉट का चार्जर मिलने वाला है। बाकी सब स्पेक्स सेम है, सिर्फ जो चार्जर की टेक्नोलॉजी है उसके लिए आपको एक्स्ट्रा मनी स्पेंड करना पड़ेगा। मतलब कि ये 150 वॉट का जो एडिशन है ये महंगा है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इससे टेस्ट करते हैं, देखते रहिए। ये है GT Neo 3 का बॉक्स पैक और ये एक स्पेशल टाइप का बॉक्स पैक है जो कि मुझे मिला हुआ है। देख सकते हैं कि जो हैंडसेट का डिज़ाइन है और जो बॉक्स का डिज़ाइन है ये सेम टाइप का है। इस हैंडसेट को यूज़ करना मैंने ऑलरेडी शुरू कर दिया है और बॉक्स में ये है हैंडसेट। तो अगर आप ये हैंडसेट ख़रीदना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग मिलने वाली है। की स्पेक्स यहाँ पर मेंशन किया हुआ है और ये 150 वॉट चार्जिंग अडेप्टर के साथ में आता है। चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। हैंडसेट के अलावा बॉक्स में, इस छोटे से बॉक्स के अंदर ये है सिम ट्रे, इजेक्टर पिन, कुछ बुकलेट्स और यहाँ पर ये देखिए सिलिकॉन केस दिया हुआ है। इस पर थोड़ा सा ब्लैकिश टेंट दिया हुआ है। ये है type C to type C cable और ये है वो 150 वॉट का चार्जर। और जैसे ही आप इसे बॉक्स के बाहर निकालेंगे आप इमीडिएटली नोटिस करेंगे कि ये भारी है, हैवी है। डुअल नैनो सिम का आप इसमें उपयोग कर पाएंगे। इसमें माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट नहीं दिया हुआ है। ये स्पेसिफिक टाइप का डिज़ाइन पैटर्न दिया हुआ है। Realme dare to leap यहाँ पर लिखा हुआ है। कैमरे का जो मॉड्यूल है ये भी काफ़ी बढ़िया तरीके से प्लेस किया हुआ है। जो बम्प है ये थोड़ा सा है, इतना ज़्यादा नहीं है। जो लुक एंड फील है काफ़ी अलग है और इस प्रकार के जो डिज़ाइंस होते हैं ये इमीडिएटली लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। ये नाइट्रो ब्लू, स्पिरिट वाइट और एस्फाल्ट ब्लैक कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। तीनों ही कलर्स मुझे लगता है कि काफ़ी इम्प्रेसिव होंगे। ये जो वेरिएंट मेरे पास है इसमें ट्वेल्व जी बी रैम है, two fifty six G B storage space दिया हुआ है, L P double D R five RAM है और UFS 3.1। तो बढ़िया स्पेक्स इस पर उपयोग किया गया है। 6.7 Inch का डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस Resolution है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है और ये Corning Gorilla Glass 5 protection के साथ में आता है। धूप में डिस्प्ले अच्छे तरीके से विजिबल है। इस हैंडसेट का वज़न है 188 ग्राम्स। इसमें दो माइक्रोफोन्स है, दो स्पीकर्स दिया हुआ है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है जो कि हार्ट रेट टेस्टिंग भी सपोर्ट करता है। बिल्ट इन एन एफ सी भी है। ये हैंडसेट 5G सपोर्ट के साथ में आता है और ये कितने 5G बैंड्स सपोर्ट करता है उसके बारे में जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया हुआ है रियर साइड पर। 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल कॉम्बिनेशन है।
प्राइमरी कैमरा अल्ट्रा वाइड और मैक्रो लेंस दिया हुआ है। 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है। ये है कैमरे का इंटरफेस और यहाँ पर आपको वाइड एंगल मोड मिलता है 0.6x, ये है 1x और ये है 2x। वैसे ये मैक्सिमम 20x तक जूम इन कर सकता है। तो वाइड एंगल शॉट्स आप इस smartphone के साथ में शूट कर पाएंगे। वीडियो मोड दिया हुआ है, वीडियो में आप मैक्सिमम 4K में वीडियोज़ शूट कर सकते हैं और वीडियो मोड में भी ये वाइड एंगल ऑप्शन दिया हुआ है, तो वाइड एंगल वीडियोज़ आप शूट कर पाएंगे। लेकिन एक चीज़ आप नोट करेंगे कि मैंने यहाँ पर 4K रखा हुआ है, लेकिन जैसे ही मैं वाइड एंगल मोड में स्विच करता हूँ तो जो Resolution है ये 1080p हो जाता है। मतलब कि वाइड एंगल में आप 4K नहीं शूट कर पाएंगे। देखिए फिर से 1x पे आ गया है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान देना है। वैसे भी ज़्यादा करके लोग जो हैं ये 4K हार्डली यूज़ करते हैं क्योंकि वो ज़्यादा स्पेस लेता है और ज़्यादा करके लोग वीडियोस को सोशल नेटवर्क्स पर शेयर करते हैं। तो 1080p एक स्टैंडर्ड वीडियो फॉर्मेट है जो कि काफ़ी पॉपुलर है और ज़्यादा करके लोग उसे यूज़ करते हैं। यहाँ पर देखिए ये बोके मोड दिया हुआ है, तो वीडियो रिकॉर्डिंग के समय आप ये जो बोके मोड है इसका उपयोग कर सकते हैं, मतलब कि जो बैकग्राउंड है ये ब्लर हो जाता है। तो प्रोफेशनल कैमरे के साथ में आप जैसा आउटपुट आपको मिलता है वैसा आउटपुट यहाँ पर आपको इसके साथ में मिल सकता है। स्ट्रीट फोटोग्राफी का अगर आपको शौक है तो 24 mm ये ऑप्शन अवेलेबल है। अगेन यहाँ पर भी वाइड एंगल है 16 mm और ये है 50 mm, तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और ऑफकोर्स आप 120 mm तक जूम इन कर सकते हैं। Night mode for low light photography, portrait mode दिया हुआ है, बैकग्राउंड को ब्लर करता है। I am sure आप में से काफ़ी लोग जानते हैं कि ये क्या है। और यहाँ पर आप जो अपर्चर है उसे सेट कर सकते हैं। 50 मेगापिक्सल में अगर आपको शूट करना है तो उसके लिए ये स्पेशल ऑप्शन दिया हुआ है। मोर में ये देखिए ये सारे ऑप्शंस हैं। अल्ट्रा मैक्रो है, film, slow motion, dual view video जहाँ पर front as well as rear कैमरे का उपयोग होता है। तो बहुत सारे जो फीचर्स हैं आपने आमतौर पे रियलमी के जो अन्य स्मार्टफोन्स हैं उस पर देखा होगा। तो ये कुछ सैम्पल्स हैं। ये है portrait shot, again skin tones काफ़ी अच्छा है, ब्लरिंग इफेक्ट भी काफ़ी अच्छा है, एज डिटेक्शन भी काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए ये है लॉन्ग शॉट, ये भी काफ़ी अच्छा आ गया है। ये मैंने वाइड एंगल मोड में शूट किया हुआ है। ये सनसेट के समय है, काफ़ी लाइट आ रही थी सामने की तरफ से, तो उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया काम किया है। ये है एक और लॉन्ग शॉट जो कि आमतौर पे मैं ज़्यादा करके स्मार्टफोन्स के साथ में शूट करता हूँ। और यहाँ पर मैंने जो अलग अलग प्रकार के फ़िल्टर ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनका उपयोग करके शूट किया हुआ है। कुछ शॉट्स आपको अमेजिंग लग सकते हैं, तो जो फिल्टर्स हैं इनका उपयोग करें। ये जो लुक एंड फील है काफ़ी हद तक इसे चेंज करते हैं। ये है पोर्ट्रेट शॉट जो कि मैंने आउटडोर शूट किया हुआ है, ये भी काफ़ी अच्छा आ गया है। और ये जो शॉट है ये बेसिकली मैंने, ये देखिए जब आप पोर्ट्रेट मोड में जाते हैं तो यहाँ पर ये फ़िल्टर के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो ओरिजिनल है डायनेमिक बोके, ये जो डायनेमिक बोके है इससे मैंने ये जो शॉट आप देख रहे हैं ये मैंने शूट किया हुआ है। तो वो जो फ़िल्टर ऑप्शंस हैं अलग अलग प्रकार के, ये देखिए वही सेम शॉट को मैंने, मतलब कि पोर्ट्रेट शॉट को मैंने अलग अलग फ़िल्टर्स का उपयोग करके शूट किया हुआ है। देख सकते हैं कि जो लुक एंड फील है ये काफ़ी हद तक चेंज करता है और काफ़ी फ़िल्टर्स जो हैं ये कलर्स को भी काफ़ी हद तक एनहेंस करते हैं।
जो फोटोग्राफी का मूड है उसे काफ़ी हद तक चेंज भी करते हैं। ये देखिए, मुझे खास करके ये ब्लैक एंड वाइट पोर्ट्रेट काफ़ी पसंद आया। ये है low light shot, night shot, जो कि मैंने जो नाइट मोड है उसका उपयोग करके शूट किया हुआ है। काफ़ी डिटेल्स इसने कैप्चर किया हुआ है, काफ़ी क्लीन है। इसे आप आसानी से सोशल नेटवर्क्स पर शेयर कर पाएंगे। सेल्फी भी ये काफ़ी बढ़िया शूट करता है। ये देखिए, ये है मेरा सेल्फी शॉट जो कि मैंने पोर्ट्रेट मोड के साथ में शूट किया हुआ है। और ये देखिए, ये है वीडियो जो कि मैंने जो पोर्ट्रेट मोड है वीडियो में उसका उपयोग करके शूट किया हुआ है। ये भी काफ़ी अच्छा आ गया है। इसमें ऑटो वीडियो स्टेबलाइजेशन दिया हुआ है जो कि काफ़ी हद तक स्टेबल फुटेजेस शूट करता है। ये Realme UI 3.0 रन कर रहा है जो एंड्रॉयड 12 पर बेस्ड है। Mediatek Dimensity 8100 5G processor का उपयोग किया गया है। ये चिपसेट पावरफुल है, मिड प्रीमियम सेगमेंट में आता है और इसका जो परफॉर्मेंस है ये चेक करते हैं। तो ये कॉल ऑफ ड्यूटी गेम मैं खेल रहा हूँ। वैसे ये जो गेम है ये वेरी हाई और हाई क्वालिटी में चल रहा है। ये जो सिस्टम है इसने ऑटोमेटिकली ये सेटिंग सेलेक्ट किया हुआ है हार्डवेयर के बेसिस पर। तो अगर आप एक गेमिंग यूज़र हैं डेफिनेटली आप इसके लिए जा सकते हैं। काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है, डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। और अगर आप इस पर कोई हाई एंड एप्लीकेशंस यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी इस पर काफ़ी बढ़िया तरीके से चलने वाला है। 5000 एम एच की बैटरी है और 150 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट या फिर 80 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है। डिपेंड करता है कि आप किस वेरिएंट के लिए जाते हैं। 5000 एम एच की बैटरी आसानी से आपको one and half to two days का बैटरी लाइफ दे सकता है और ऑफकोर्स 150 वाट से आप काफ़ी जल्दी हैंडसेट को चार्ज कर पाएंगे। चार्जिंग स्पीड की अगर बात करें तो जो 80 वाट का चार्जर है उससे आप तकरीबन अंडर 15 मिनट्स में, 15 मिनट्स में हैंडसेट को फुल चार्ज कर पाएंगे। और ये जो 150 वाट का चार्जर है इसका उपयोग करके आप 5 मिनट्स में 50% तक इस हैंडसेट को चार्ज कर पाएंगे। इतना फास्ट है। तो ये कमाल की टेक्नोलॉजी है और ये पहला smartphone है जिसमें 150 वाट चार्जर का उपयोग किया गया है, जो कि इंडिया में लॉन्च हुआ है। तो प्राइसिंग में डिफरेंस है। ये जो 80 वाट का ऑप्शन अवेलेबल है ये आपको पड़ेगा तकरीबन थर्टी सिक्स ट्रिपल नाइन में। और अगर आप 150 वाट ऑप्शन के लिए जाते हैं जिसमें ट्वेल्व जी बी रैम है, two fifty six G B storage है, ये आपको पड़ेगा तकरीबन forty two thousand triple nine. तो सवाल ये आता है कि क्या आप 150 वाट के लिए जाना चाहेंगे या फिर 80 वाट आपके लिए सफिशेंट है? कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। और अगर आप ये smartphone ख़रीदना चाहते हैं, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।